जय हिंद दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको हिन्दी साहित्य के अति लघु उत्तर प्रश्नों के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ उन प्रश्नों का उत्तर बताऊंगा। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, कार्यालय हिंदी का क्या तात्पर्य है। पहला प्रश्न कह रहा है कि कार्यालय हिंदी क्या होता है। यहाँ पे आपको कार्यालय हिंदी के बारे में बताना है। तो इस प्रश्न का उत्तर ये होगा कि दिन प्रतिदिन सामान्य व्यवहार के हिंदी से भिन्न कार्यालय के अधिकारी अथवा कर्मचारियों द्वारा प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए प्रयुक्त हिंदी को कार्यालय हिंदी कहा जाता है। यानी कि ये जो प्रश्न कह रहा है कि कार्यालय हिंदी क्या होता है, तो यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसा हिंदी जिसका इस्तेमाल कार्यालय में किया जाता है, अधिकारियों अथवा कर्मचारियों द्वारा किया जाता है और प्रशासनिक उद्देश्य के लिए किया जाता है, उसको हम लोग कहते हैं कार्यालय हिंदी। उसके बाद आगे कह रहा है कि दूसरे शब्दों में कार्यालय हिंदी का अभिप्राय वह है, यानी कि कार्यालय हिंदी का अभिप्राय वह हिंदी है जिसका प्रयोग कार्यालयों में दैनिक कामकाजों में होता है। यानी कि जिस हिंदी का प्रयोग कार्यालय में होता है, दैनिक कामकाजों में होता है, उसको हम लोग बोलते हैं कार्यालय हिंदी। तो अगर एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछता है कि कार्यालय हिंदी का क्या तात्पर्य है, तो उसके जगह पे आपको आंसर ये लिखना है कि दिन प्रतिदिन सामान्य व्यवहार की हिंदी से भिन्न कार्यालय के अधिकारी अथवा कर्मचारियों द्वारा प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए प्रयुक्त हिंदी को कार्यालय हिंदी कहा जाता है। दूसरे शब्दों में कार्यालय हिंदी का अभिप्राय वह हिंदी है जिसका प्रयोग कार्यालयों में दैनिक कामकाजों में होता है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पत्राचार किसे कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि पत्राचार किसे कहते हैं। तो पत्र वह विधा है जिसके माध्यम से लोग भाव विचारों का आदान प्रदान करते हैं। पत्र के माध्यम से कई लोगों में खुशी की लहर दौड़ पड़ती है तो कहीं गम का सागर उमड़ पड़ता है। पत्र के माध्यम से व्यक्ति दूरस्थ मित्रों, परिजनों, रिश्तेदारों तथा अनजान व्यक्तियों से संपर्क स्थापित करते हैं। तो यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन आपका दे रहा है कि पत्राचार किसे कहते हैं, तो इसके भी नाम से पता चल रहा है कि पत्राचार यानी पत्र। तो आज से 20 से 25 साल पहले लोग क्या करते थे, पत्र के माध्यम से अपने विचारों का आदान प्रदान करते थे। लेकिन जब से सोशल मीडिया है, पत्राचार खत्म हो गया है, पत्र खत्म हो गया है। तो यहाँ पे अगर आपसे एग्जाम में पूछता है कि पत्राचार किसे कहते हैं, तो उसका आंसर आपको इस तरीके से लिखना है कि पत्र वह विधा है जिसके माध्यम से लोग भाव विचारों का आदान प्रदान करते हैं। पत्र के माध्यम से कई लोगों में खुशी की लहर दौड़ पड़ती है तो कई गम का सागर उमड़ पड़ता है। पत्र के माध्यम से व्यक्ति दूरस्थ मित्रों, परिजनों, रिश्तेदारों तथा अनजान व्यक्तियों से संपर्क स्थापित करता है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यापारिक पत्र क्या होते हैं। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि व्यापारिक पत्र क्या होते हैं। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि ऐसे पत्र जिसका इस्तेमाल व्यापार के क्षेत्र में किया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं व्यापारिक पत्र। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस तरीके से लिखना है कि व्यापारिक पत्र व्यवसाय अथवा व्यापार से संबंधित होते हैं। इन पत्रों का महत्व वैचारिक तथा भावात्मक दृष्टि से नहीं अपितु इस दृष्टि से आंका जाता है कि जिस प्रयोजन के लिए पत्र लिखे जा रहे हैं उनकी पूर्ति कितनी स्पष्टता और संक्षिप्तता के साथ करते हैं। इनके द्वारा केवल काम की बातें कही जाती है। इन पत्रों में पत्र के सभी अंग अर्थात प्रेषक का नाम, पता, पाने वाले का नाम, पता, पत्रांक, दिनांक, विषय, अभिवादन, मुख्य कथ्य आदि यथास्थान होना चाहिए और पूरी विनम्रता के साथ कथ्य को प्रस्तुत किया जाना चाहिए। यानी कि ये जो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि व्यापारिक पत्र क्या होते हैं, तो इसका आंसर आपको इस तरीके से देना है कि जो व्यापारिक पत्र होता है इसका इस्तेमाल जो है व्यापार के क्षेत्र में किया जाता है और इसके अंदर जो होता है इसका जो पत्र होता है, यानी कि ये जो पत्र होता है व्यापारिक पत्र, इसके अंदर जो है कि भाव नहीं होता है, भावात्मक चीज़ें नहीं होती है, व्यवहारिक चीज़ें नहीं होती है। इसके अंदर जो है कि व्यवसाय संबंधित चीज़ें होती है, व्यवसाय के बारे में होता है, व्यवसाय के बारे में लिखा होता है, व्यवसाय से जो भी चीज़ें होती है व्यवसाय से संबंधित होता है। और इसके अंदर जो है कि इसके द्वारा केवल काम की बातें कही जाती है और इन पत्रों में जो है पत्र के सभी अंग होते हैं, जैसे भेजने वाले का नाम यानी कि प्रेषक का नाम, पता होना चाहिए, पाने वाले का नाम होना चाहिए, पता होना चाहिए, पत्रांक होना चाहिए, दिनांक भी होना चाहिए, विषय भी होना चाहिए, किस विषय में आप बात करना चाहते हैं। यानी कि ये जो पत्र होता है ये पत्र व्यापार के क्षेत्र से होता है, व्यापार से संबंधित होता है, फालतू चीज़ें नहीं होता है और ना ही इसके अंदर जो है कि व्यवहारिक चीज़ें होता है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन का क्या आशय है। तो नोटिफिकेशन क्या होता है यानी कि अधिसूचना क्या होता है। तो सरकारी कार्यालयों में अधिसूचना का प्रयोग कई रूपों में किया जाता है। कोई बात जनसाधारण को आधिकारिक रूप में सूचित करने के लिए अधिसूचना जारी की जाती है। अधिसूचना गजट या समाचार पत्रों में प्रकाशित कराई जा सकती है या सूचना पट पर लगाई जा सकती है। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि अधिसूचना क्या होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा कि सरकारी कार्यालयों में अधिसूचना का प्रयोग कई रूपों में किया जाता है। कोई बात जनसाधारण को आधिकारिक रूप में सूचित करने के लिए अधिसूचना जारी की जाती है यानी कि नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और नोटिफिकेशन गजट या समाचार पत्रों में प्रकाशित कराई जा सकती है अथवा सूचना पट पर लगाई जा सकती है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, टिप्पण किसे कहते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि टिप्पण किसे कहते हैं। ये जो क्वेश्चन एग्जाम में आपसे बार बार पूछा जाता है और कई बार पूछा जा चुका है, तो इस बार के एग्जाम में पूछा जाएगा, तो इसलिए इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। तो कह रहा है कि टिप्पण किसे कहते हैं, तो जब किसी कागज पत्र के निपटान की दृष्टि से सहायक लिपिक मामले को स्पष्ट करने के लिए आवश्यकता अनुसार उससे संबंधित पिछले मामलों का सार, निर्णाधीन प्रश्नों का विवरण तथा विश्लेषण कार्रवाई संबंधी सुझाव तथा उसके बारे में जारी किए गए आदेश फाइल पर लिखकर प्रस्तुत करता है, तो उसके द्वारा लिखे गए या रिमार्क टिप्पणी कहलाते हैं और इस प्रक्रिया को टिप्पण कहते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर इसको देख लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, संक्षेपण क्या है। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि संक्षेपण क्या है। तो संक्षेपण वह विधा है जिसमें किसी भी अवतरण के अनिवार्य तत्वों को एक तिहाई शब्दों में व्यक्त किया जाता है। यानी कि जो संक्षेपण होता है संक्षिप्त रूप में व्यक्त किया जाता है, बहुत कम शब्दों के अंदर इसके बारे में बताया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर फिर से देख लीजिए, संक्षेपण वह विधा है जिसमें किसी भी अवतरण के अनिवार्य तत्वों को एक तिहाई शब्दों में व्यक्त किया जाता है, उसको हम लोग संक्षेपण कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पलवन क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि पलवन क्या है। तो पलवन प्रक्रिया संक्षेपण प्रक्रिया के ठीक विपरीत होता है। संक्षेपण में मूल पाठ का सार प्रस्तुत किया जाता है, जबकि पलवन में मूल कथन को विस्तृत करते हुए प्रस्तुत किया जाता है। यानी कि जो पलवन होता है, पलवन प्रक्रिया संक्षेपण प्रक्रिया के विपरीत होता है, उल्टा होता है, क्योंकि संक्षेपण में जो है कि मूल पाठ का सार प्रस्तुत किया जाता है, जबकि पलवन में मूल कथन को विस्तृत करते हुए विस्तार से बताया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतिवेदन से आप क्या समझते हैं।
आठवां क्वेश्चन कर रहा है कि प्रतिवेदन से आप क्या समझते हैं। यहाँ पे आपको प्रतिवेदन के बारे में बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा, किसी प्रकरण, घटना, कार्य योजना आदि के बारे में स्पष्ट देखकर या खोज करके जो लिखित रूप में परिपूर्ण विवरण से प्रस्तुत किया जाता है उसे प्रतिवेदन कहते हैं। तो प्रतिवेदन क्या होता है? तो किसी घटना के बारे में, कार्य योजना के बारे में स्पष्ट देखकर या खोज करके जो लिखा जाता है, जो परिपूर्ण रूप में प्रस्तुत किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं प्रतिवेदन। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में निर्मित सबसे पहले पर्सनल कंप्यूटर कौन सा है? तो ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि भारत में निर्मित सबसे पहले पर्सनल कंप्यूटर कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा कि भारत में निर्मित सबसे पहला पर्सनल कंप्यूटर सिद्धांत है। यानी कि जो कंप्यूटर है जो भारत में पहले निर्मित हुआ था उसका नाम क्या है? उसका नाम है सिद्धांत, याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि यह किसी विशिष्ट कार्य को पूर्ण करने के लिए लोगों द्वारा प्रयोग किया जाता है। कुछ सामान्यतः प्रयोग में आने वाले सॉफ्टवेयर निम्न है, जैसे word processing software, database software, spreadsheet software, web browser आदि। तो ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मिनी कंप्यूटर का परिचय दीजिए। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि मिनी कंप्यूटर का परिचय दीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा कि मिनी कंप्यूटर का आकार एक छोटी अलमारी के बराबर होता है, इसलिए इसे मिनी कंप्यूटर कहा जाने लगा। यह कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर से लगभग पाँच से पचास गुना अधिक शीघ्रता से कार्य करता है। इसके द्वारा पाँच लाख से पचास लाख अनुदेश प्रति सेकंड प्रतिपादित किए जा सकते हैं। यानी कि जो मिनी कंप्यूटर होता है, मिनी कंप्यूटर का आकार कैसा होता है? तो मिनी कंप्यूटर का आकार एक छोटी अलमारी के बराबर होता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? इसलिए इसे मिनी कंप्यूटर कहा जाता है। यह जो होता है कंप्यूटर, यह कंप्यूटर जो है माइक्रो कंप्यूटर से लगभग पाँच से पचास गुना अधिक शीघ्रता से कार्य करता है और इसके द्वारा जो है कि पाँच लाख से पचास लाख अनुदेश प्रति सेकंड प्रतिपादित किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, यूनिकोड के लाभ बताइए। ये जो क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा जाता है कि यूनिकोड क्या होता है, यूनिकोड के लाभ बताइए, यूनिकोड की हानि बताइए। तो यहाँ पे यूनिकोड के लाभ पूछा है, तो यूनिकोड क्या होता है? तो एक रूपता में विभिन्न तरह के अस्की फॉन्ट से छुटकारा मिलता है। यानी कि इसका लाभ क्या होता है? तो यूनिकोड के लाभ ये होता है कि जो एक रूपता होता है और जो विभिन्न तरह के अस्की फॉन्ट्स होते हैं उससे आपको छुटकारा मिलता है। दूसरा है कि हिंदी में ईमेल, चैट आदि आसानी से कर सकते हैं। तीसरा है कि कार्यालयों के सभी कार्य कंप्यूटर पर हिंदी में आसानी से होते हैं। चौथा है कि हिंदी में बनी फाइलों का आसानी से आदान प्रदान कर सकते हैं। पांचवा है कि हिंदी कीवर्ड को गूगल या किसी अन्य सर्च इंजन में खोज कर सकते हैं। तो ये जो यूनिकोड है इसके लाभ ये होते हैं, ये पांच लाभ होते हैं, आपको इन पांचों लाभ को देख लेना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, श्रव्य दृश्य सामग्री का क्या उद्देश्य है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि श्रव्य दृश्य सामग्री का क्या उद्देश्य है। तो जो श्रव्य दृश्य सामग्री होता है उसका उद्देश्य ये है, पहला उद्देश्य ये है विषय वस्तु में छात्रों की रुचि उत्पन्न करना, दूसरा उद्देश्य यह है दिए गए ज्ञान को स्थिरता प्रदान करना। तीसरा उद्देश्य यह है शिक्षण में कुशलता की वृद्धि करना, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से अनुभव प्रदान करना। और पांचवा है सूक्ष्म और कठिन विषय वस्तु को बोधगम्य बनाने में सहायक होना। छठा है शिक्षण को प्रभावशाली रुचिकर बनाना। और सातवां है रटने की प्रवृत्ति को कम करना। तो ये जो सात मैंने आपको उद्देश्य बताए, सात उद्देश्य जो है दृश्य श्रव्य सामग्री के हैं। तो एग्जाम में अगर आपसे पूछता है कि श्रव्य दृश्य सामग्री का क्या उद्देश्य है, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से उद्देश्य के बारे में बता देना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, ई ज्ञान कोश क्या है। चौदह क्वेश्चन कह रहा है कि ई ज्ञान कोश क्या है। तो जो ई ज्ञान कोश है ये क्वेश्चन में बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस तरीके से देना है, ई ज्ञान कोश सबसे विशाल नेशनल डिजिटल रिपोजिटरी है। कोविड नाइन्टीन के कारण हुए लॉकडाउन में यह विद्यार्थियों को अध्ययन सामग्री निःशुल्क उपलब्ध करवा रहा है। ई ज्ञान कोश के माध्यम से विद्यार्थियों शिक्षकों को एक सिंगल विंडो पर ही सीखने के सारे संसाधन ऑनलाइन मिल जाते हैं। तो जो ई ज्ञान कोश है क्या है, तो ई ज्ञान कोश सबसे विशाल नेशनल डिजिटल रिपोजिटरी है। कोविड नाइन्टीन के कारण हुए लॉकडाउन में यह विद्यार्थियों क्या कराता है, यह विद्यार्थियों को अध्ययन सामग्री निःशुल्क उपलब्ध कराता है, यानी कि यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लग सकता है, फ्री है। ई ज्ञान कोश के माध्यम से विद्यार्थियों शिक्षकों को एक सिंगल विंडो पर ही एक ही जगह सीखने के सारे संसाधन ऑनलाइन मिल जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पलवन व व्याख्या में क्या अंतर है। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि पलवन और व्याख्या में क्या अंतर है। ये क्वेश्चन में बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि पलवन क्या है, व्याख्या क्या है, इन दोनों में क्या अंतर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा कि पलवन में वाक्य के केवल भावों का विस्तारण होता है, जबकि व्याख्या में प्रसंग तथा आलोचना का भी समावेश होता है। तो यहाँ पे आपका जो है कि पलवन व्याख्या में अंतर ये होता है कि जो पलवन होता है, पलवन में वाक्य के केवल भावों का विस्तारण होता है, यानी कि यहाँ पे जो है कि केवल वाक्य के भाव बताया जाता है, जबकि व्याख्या में क्या किया जाता है, व्याख्या में प्रसंग भी बताया जाता है, आलोचना का भी समावेश होता है, दोनों को विस्तार से बताया जाता है। तो टोटल आपके पंद्रह क्वेश्चन हो गए। जब अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे तो इन पंद्रह क्वेश्चन का मैंने आपको आंसर बता दिया। अब अगले वीडियो में आपको लघु उत्तरीय प्रश्नों का आंसर बताऊंगा और उसके नेक्स्ट वीडियो में आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का आंसर बताऊंगा। फिलहाल आज की इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।